हेलो फ्रेंड, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और सुबह से आज मैं लगी हूँ तैयारी में। आज है देव दीपावली, तो उसके लिए मैंने ये लिया है नारियल का गोला। इसमें 365 बत्ती का दिया बनाऊंगी मैं, जो कि मैंने आटी का 365 बत्ती बना चुकी हूँ। और आप देख सकते हैं ये दीपक मैंने सुबह मॉर्निंग में बना लिए थे और इनको सुखा लिया मैंने तवे पर रख के, क्योंकि हम लोगों को जाना है। हमारे यहाँ पर तालाब है, छोटा तालाब जिसको बोलते हैं, वहाँ पर दीप विसर्जन करेंगे। और ये आटे की गोलियां बना के मैं मछली को खिलाऊंगी, इसलिए मैंने सुबह से ही आटा भी तैयार करके रखा है, क्योंकि सारी तैयारियां करना पड़ती है घाट पे, कुछ भूल ना जाए इसलिए। और ये देखिए मैंने स्वास्तिक बना लिया है। ये कपड़े का डब्बा था, इसमें रख के मैं ठंडे करूंगी, मतलब दिए विसर्जन करूंगी। और ये देख लीजिए 365 बत्ती का दिया, इसको मैंने मोली से बनाया है। यहाँ पे सारी तैयारी मैंने पहले से ही करके रख ली ताकि कुछ भूल ना जाऊं। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे घाट पर। देखिए हम लोग आ चुके हैं घाट पर हमारे, और सब लोग यहाँ पर दिए बत्ती बना रहे हैं। यहीं पर आके लोग बना रहे हैं, हम तो घर से बना के ले आए। और यहाँ पर इतनी भीड़ हो रही है, अंदर पूरा मंदिर भरा है, हवा बहुत तेज चल रही है, तो दीपक है ना सबके बुझ बुझ जा रहे हैं। आप देख सकते हैं हवा बहुत तेज चल रही है यहाँ पर, आप देख सकते हैं झंडे भी हिल रहे हैं। और ये पानी बहुत गहरा है यहाँ पर, आपको लग रहा होगा ये कभी सूखता नहीं है, क्योंकि इसमें गंदा पानी भी मिला हुआ है नालों का। और यहाँ पे बहुत सारे लोग दीप विसर्जन कर रहे हैं। मैं यहाँ पर सजा रही हूँ अपने दीपों को, क्योंकि दीपक तो मैंने आपको दिखा दिया, घर से बनाकर लेकर आई हूँ, बट इसमें बत्ती भी लगाना है, इसके नीचे चावल भी रखना है, रोली भी रखना है, तो सारी चीजें मैं इसके नीचे रखूंगी, उसके बाद ही दीप विसर्जन करूंगी। तो यहाँ पर मुझे दिक्कत भी आएगी क्योंकि हवा में बहुत दिक्कत हो रही है और पानी भी गिर रहा है फुरफुर, तो इतना तो नहीं है बट है ना पानी तो गिर रहा है। हस्बैंड लगे हुए हैं जल्दी कर लो जल्दी कर लो, बट कुछ भी काम करेंगे तो टाइम तो लगता ही है, ऐसे ही नहीं हो जाता कि आए दीपक उठाए और ठंडे कर दिए। और यहाँ पर देखिए छुपकर मैं दीप जला रही हूँ क्योंकि हवा बहुत तेज थी वहां पर, तो यहाँ पर ना दीप मेरे से जल नहीं रहे हैं, एक जलाती हूँ दूसरा बुझ जाता है। हस्बैंड बोल रहे हैं सही से जलाओ सही से जलाओ, हवा चल रही मैं कैसे जलाऊं, क्योंकि दीपक की जो बत्ती थी वो गीली हो चुकी है पानी में। हस्बैंड कुछ बोल रहे तो वही मैं आंसर दे रही हूँ उनको। अब मुझसे नहीं जलेंगे, देखते हैं हस्बैंड जला पाते हैं कि नहीं। हस्बैंड को देती हूँ अब मैं जलाने के लिए।
और हम लोग आए थे तो पानी वगैरह तो नहीं गिर रहा था, बट मौसम तो उस बार भी ख़राब था, बट इस बार तो कुछ ज़्यादा ही मौसम ख़राब है। और शाम को क्या होगा, यहाँ पर बहुत भीड़ बढ़ जाएगी। कुछ लोगों ने बैकुंठ चौदस के दिन दीप विसर्जन कर दिए हैं, बट हमने सोचा चलो पूनम के दिन ही आते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे लोग कर रहे हैं। इसके नीचे से हल्का सा छेद है तो उसी के नीचे से अपना जो डब्बा है उसको कर दे रहे हैं वो लोग, क्योंकि हर इंसान को डब्बे में ही करना पड़ेगा तभी दीप जा पाएंगे। तो मैं देखिए थोड़ा सा मैंने सोचा चलो अगरबत्ती लगा देती हूँ, अब हस्बैंड को दूंगी, सारे दीप नहीं जल पाए, आप खुद देख सकते हैं। देख लीजिए फ्रेंड, हस्बैंड को मैंने दीपक दे दिए जलाने के लिए, बट उनसे भी नहीं जल रहे हैं। अब देखती हूँ कैसे जलाते, क्योंकि वो मुझसे बोल रहे थे तुमसे दीपक नहीं जल रहे, तो बताइए पानी में कैसे जलेंगे दीपक। पानी आप देख सकते कितना गीला गीला हो रहा है, पानी पानी पड़ा है और आंधी भी चल रही है, हवा आप देख सकते हैं तालाब में कितनी लहर है। और हस्बैंड से नहीं जले दीपक, तो हमने जाकर अब देखते हैं किनौर की साइड में जलाएंगे। और ये देखिए हम लोग किनौर में दीपक जला रहे हैं, अब इनको यहीं से विसर्जन भी कर देंगे।
देख लीजिए फ्रेंड, मैंने कर दिए अपने दीप विसर्जन और देखिए कैसे जल रहे हैं, कुछ आधे जल रहे हैं, कुछ आधे देखते हैं बीच तक कितने जलते हैं। तो यहाँ पर बड़ा दीपक भी मेरा बड़ी मुश्किल से जला था, मैंने उसमें कपूर लगाया जब जाकर जला। और ये देखिए पानी में किधर की साइड जा रहा है ये। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पर कितनी भीड़ हो रही है और हवा भी आराम से चल रही है, हल्की हल्की मंद मंद। और देखते ही देखते इतनी भीड़ बढ़ गई थी यहाँ पर बहुत ज़्यादा। और हर साल मैं पूनम पर यहाँ पर आती हूँ, कातक की जो पूनम पड़ती है, ये हमारे यहाँ का काली जी मंदिर है, प्रसिद्ध मंदिर है ये। और ये बहुत अच्छा मंदिर है, यहाँ पर टाइम टू टाइम आरती होती है। और अब मैं आ चुकी हूँ मंदिर के अंदर, क्योंकि मुझे बाहर लग रहा था बहुत पानी और मैं पूरी हो चुकी हूँ गीली, मेरी स्वेटर भी गीली हो गई। यहाँ पर चल रही है माता जी की आरती, क्योंकि यहाँ पर टाइम टू टाइम आरती होती है। तो साढ़े छः बज रहे हैं, तो साढ़े छः बजे यहाँ पर होती है काली मैया जी की आरती। आप देख सकते हैं मंदिर भी कितना भरा हुआ है ये, और सब अपने तरीके से यहाँ पर दीप जला रहे हैं अंदर बैठ के, क्योंकि बाहर बहुत बारिश हो रही है इसलिए। मैं आपको थोड़ा सा नज़ारा और दिखा देती हूँ बाहर का। आप देख सकते हैं कितनी और भीड़ बढ़ गई है। जितना जितना टाइम यहाँ पर होगा उतनी उतनी भीड़ बढ़ेगी, क्योंकि सब लोग सामने आते। ये हमारे काली मैया जी हैं। और देखिए अंदर का नज़ारा आप देख लीजिए कितनी भीड़ हो रही है। यहाँ पर सभी मंदिर हैं, यहाँ पर भोले बाबा का है, हनुमान जी का मंदिर है, माता जी का मंदिर है और लक्ष्मी जी का मंदिर है, मतलब मैया जी का, सब मैया जी यहाँ पर बैठी हुई हैं। बहुत बड़ा मंदिर है। और मैं आ चुकी हूँ बाहर। अब हम लोग जाएंगे, क्योंकि बारिश हो रही है तो हम लोग ये फूल माला के वाले के पास खड़े हो गए हैं। जब बारिश थमेगी तो हम निकल चलेंगे यहाँ से, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी पहले ही भीग चुके, ज़्यादा होगा तो और भीग जाएंगे। वीडियो आपको पसंद आता तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye, take care friend.